बलॉदा बाजार जले के नगर पंचायत लवन में लम्बे समय से पानी की समस्या बनी हुई है जिसके चलते नगर वासियों ने खाली बाल्टी लेकर पंचायत कारियाले के बाहर प्रदर्शन किया आपको बता दे कि नगर पंचायत लवन में करोडों रुपे खर्च कर जल आरवरधर्न योजना के तहित फिल्टर प्लांट लगाया गया है इसके बावजूद भी लवन के वाट क्रमांग तीन और छे समेत अन्य वाडो में पानी की किलत बनी हुई है जिसके देट स्थानिय महिलाओं ने प्रदर्शन करते हुए कहा कि नगर पंचायत के द्वारा जल कर और संपतिक कर समय पर वसूल कर लिया जाता है लेकिन नगर पंचायत के द्वारा समय पर पानी उपलब्द नहीं कराया जाता है इसी क्रम में पंचायत छेदर की महिलाओं ने कहा कि आने वाले तीन दिन में अगर इस समस्या का सुधार नहीं किया गया तो हम आंदोलन करने के लिए बाध्य होंगे वहीं जब CMO प्रवर प्रधान से इस मामले को लेकर बात की गई तो उन्होंने कहा इसे जल्दी ही समस्या का समधान करने का आशवाशन दिया बलौदा बाजार से सुरेश पुरैना की रिपोर्ट पानी की समस्या खोले के हम लोग आए हैं अमोग फीय। वन जल लिए हैं जिसमें सुधा पानी का स्वीदा मिलेगा। लेकिन ये ऐसा है कि हर समय महना में 10 दिन चलेगा उसके बाद 10 दिन बन फिर 2 दिन चलेगा फिर बन आए दिन हर हमसा ये समस्या बनी हुआ है संधाइक्ष छिखारड कर चुके हैं और दो दिन चले हैं पानी 15 दिन से बंढ हो गया है तो रहरो कि पानी तुर ज़ुटर लगा तो बोलता है कभी डेम को खोल दिये हैं तो पानी नहीं आ रहा है से करके आज दिन कुछ समस्य बता के बस वैसी बोल के बोल दे रहे हैं अभी विगट लबग चल-पांस दिनों से लवन नगर में पानी की समस्य बनी हुई है चुकि हमारे जो राम जुंधरा पनरी में जो इ अब नीचे होने के काना जो है चल नहीं पार इसलिए लवन नगर पानी की समस्य बदी हुए है अब तक दूर करने के लिए अभी फिलहाल टेंकर को वाड़न घुमाया जाएगा और जितना स्विग रही इस समस्या को दूर करने के लिए सभी जनपिदम साथ बैठकर इस सम हम दया मदोघा हुए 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 हुए